तो hello guys, welcome back to my channel. तो सबसे पहले आज एक जनवरी है तो सबको हैप्पी न्यू ईयर मेरी तरफ से आप सबको न्यू ईयर की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो न्यू ईयर की विश करने के लिए Lakhan के पिता ने भी अपने चैनल पर एक वीडियो अपलोड की थी जो आपने देख ली होगी। उन्होंने उन सभी लोगों को thank you बोला जो उनके बुरे टाइम में जो उनका साथ दिया था। उन्होंने lakhneet, सैंडी, कीर्ति, भम्मू और जितने भी उनकी फैमिली के जो मेंबर है जो व्लॉग बनाते हैं उनके सब्सक्राइबर को भी उन्होंने न्यू ईयर की शुभकामनाएं दी। किसी ने पाई के एक मतलब जो व्लॉग बनाया था उसके कमेंट सेक्शन में लिखा कि नए साल में गॉड करे कि lakhneet को एक बेबी हो और आ, वो मम्मी पापा बन जाए तो आप जल्दी से दादा दादी बन जाए। तो इसके कमेंट में arjun rawat की तरफ से एक रिप्लाई आया जिसमें लिखा था कि नहीं बेटा, लखन तो हमारा बेटा है ही नहीं, तो हम उसके बच्चों के दादा दादी कैसे बन सकते हैं। जब करण यश के बच्चे होंगे तब हम दादा दादी बनेंगे। भगवान करे वो माँ बाप बने और अच्छी औलाद हो उनको, हमारी ये दुआ है और हैप्पी न्यू ईयर। ये कमेंट आया है arjun rawat की तरफ से। ये एडिटिंग था, अब पता नहीं इसका क्या मतलब हो सकता है, ये तो arjun rawat ही जान सकते हैं। तो आपकी इस पर क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि ये कमेंट किसी के मतलब का तो हो ही नहीं सकता। मजाक है तो भी एक बेटे के लिए ऐसा मजाक कैसे कर सकते हैं पाई। तो अब उनके मतलब सब्सक्राइबर हैं उनको भी ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि पाई ने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि जिसने कमेंट किया था कि भगवान उनको बेबी दे आप दादा दादी बने, तो वो कमेंट तो बिल्कुल सही था क्योंकि हर कोई चाहता है, पर ये इनकी तरफ से इस तरह का कमेंट आना किसी को उम्मीद नहीं थी। तो आप भी बताना क्या arjun rawat ने ये कमेंट मजाक में किया है या सीरियस होके किया। जो भी है नहीं करना चाहिए था, मजाक भी ऐसा अच्छा नहीं लगता। आप बताना आपकी इस पर क्या राय है।